ध्यान देने योग्य ज़रूरी बातें अपना कीमती समय निकाल कर ज़रूर सुनें। नंबर एक, मक्के को हर जगह से दाने निकले बिना सील से काटने के लिए दो कटोरी का उपयोग करें। एक छोटे छोटे कटोरे को कागज़ के तौलिए में लपेटें और एक बड़े कटोरे के अंदर उल्टा रखें। यदि आपके पास बंडल पेन है तो यह भी इसके लिए बहुत ही अच्छा काम करता है। नंबर दो, आइसबर्ग लेट्यूस के एक सिरे को कटिंग बोर्ड पर पटक कर तुरंत कोर निकालें। नंबर तीन, पास्ते को पहले से भिगो दें और यह लगभग साठ सेकंड में पक जाएगा। अजीब लगता है लेकिन यह काम करता है। पास्ता को एक सीलबंद बैग में कुछ घंटों या रात भर के लिए पानी में भिगो दें, फिर आप इसे उबलते पानी में बहुत तेज़ी से पका सकते हैं या बस इस, इसे सीधे एक पैन में गर्म सॉस में डाल सकते हैं और इसे वही पकने दें। नंबर चार, एवोकेडो की गुठली बनाने के लिए एक तेज़ चाकू का उपयोग सावधानीपूर्वक करें। सबसे सुरक्षित तरीका यह है कि पहले एवोकेडो को कटिंग बोर्ड पर रख दिया जाए या शायद कुछ रेड चेन मेल दस्ताने में निवेश किया जाए। नंबर पाँच, साफ क्यूब्स बनाने के लिए एवोकेडो को सीधे छिलके से काटें, फिर चम्मच से टुकड़े निकाल लें। नंबर छः, अपने कटिंग बोर्ड को फिसलने और डगमगाने से बचाने के लिए उसके नीचे एक डिश टॉवल या गीला पेपर टॉवल रखें। नंबर सात, कीवी को अंदर से बाहर तक छीलने के लिए चम्मच का प्रयोग करें। कीवी के सिरे काट लें, फिर चम्मच को कीवी के चारों ओर की त्वचा के नीचे सरका दें। नंबर आठ, तेज़ समान वितरण के लिए जमे हुए मक्खन को सीधे पेस्ट्री के आटे में पीस लें। यह पाई, बिस्कुट और अन्य किसी भी चीज़ के लिए बहुत ही अच्छा है जहां आप मक्खन को ठंडा होने पर भी जल्दी से शामिल करना चाहते हैं। नंबर नौ, चेरी टमाटर को एक साथ काटने के लिए उन्हें दो प्लास्टिक के ढक्कन के बीच रखें। नंबर दस, प्याज को आधा सम, आधे समय में थोड़ा सा बेकिंग सोडा डालकर कैरामेलाइज करें। नंबर ग्यारह, मक्के की एक बाली को माइक्रोवेव करें और अब सीधे भूसी से बाहर गिर जाएगा। नंबर बारह, अदरक को बारीक काटने के बजाय माइक्रोप्ले प्लेन से कद्दूकस कर लें। आप अदरक को सख्त और कद्दूकस करने में आसान बनाने के लिए पहले उसे फ्रिज कर सकते हैं। नंबर तेरह, आनंदपूर्वक साफ आसानी से टुकड़े करने के लिए अपने पनीर ग्रेटर को नॉन स्टिक स्प्रे से कोट करें। नंबर चौदह, अधिक रस निकालने के लिए नींबू को को माइक्रोवेव करें। पंद्रह या बीस सेकंड के लिए साइट्रस को जपले से फल में कार्बोहाइड्रेट को तोड़ने में मदद मिलती है और अधिकतम सरलता को बढ़ावा मिलता है। नंबर पंद्रह, लहसुन के पूरे सिर को ज़ोर से हिलाकर छील लें। नंबर सोलह, आलू को जल्दी से सही वेवेज में काटने के लिए सेब स्लाइसर का उपयोग करें। नंबर सत्रह, आलू उबालने से पहले उन्हें छीलने की ज़रूरत नहीं। पकने के बाद छिलका उतर जाएगा। जब वे पक जाएँ तो उन्हें बर्फ़ के स्नान में डालें, फिर अपने हाथों से उनका छिलका उतारें। यह रेसेट आलू के साथ सबसे अच्छा काम करता है। नंबर अट्ठारह, स्टर फ्राई को स्टू के लिए टुकड़े करना आसान बनाने के लिए मांस को फ्रिज करें। नंबर उन्नीस, चेरी को पेपर क्लिप से काटें। नंबर बीस, क्रीम को मेसन जार में हिलाकर फेंटें और यदि आप काफ़ी देर तक हिलाते रहें तो आप इसे मक्खन तक ले जा सकते हैं। नंबर इक्कीस, खाना पकाने से पहले कटे हुए टुकड़ों में कटे हुए आलूओं को ठंडे पानी में ढक दें ताकि स्टार्च के निकलने के कारण आलूओं का रंग भूरा भूरा ना हो जाए, जो उन्हें ऑक्सीकरण कराता है। नंबर बाईस, सड़न को सड़न को धीमा करना चाहिए। टमाटर को जल्दी खराब होने से बचाने के लिए तने को नीचे की ओर रखें। यह हवा को प्रवेश करने से रोकता है और नमी को उस निशान से बाहर निकालने से रोकता है जहाँ टमाटर एक बार बेल से जुड़ा हो, हुआ था। नंबर तेईस, केले को लंबी उम्र दें। गुच्छों के सिरे को प्लास्टिक रैप से लपेटकर केले को अधिक समय तक ताज़ा रखें। इससे भी बेहतर प्रत्येक केले को अलग कर लें। दोनों रणनीतियाँ एलेथिन गैसों को तने से बाहर निकालने से रोकती है, जिससे फल बहुत तेज़ी से पकते हैं। नंबर चौबीस, पकने से तेज़ी ला, पकने में तेज़ी लाएँ, पूरी तरह से जादूगर बने और एक पेपर बैग की मदद से केले को हरे से पीला बना दें। जब फल को थैले में डाला जाता है तो संकेंद्रित एलिथिन गैस उसे तेज़ी से पकने में मदद करती है। नंबर पच्चीस, कटे हुए फलों को भूरे होने से बचाएँ। आपने शायद सुना होगा कि थोड़ा सा नींबू का रस निचोड़ने से सेब के टुकड़े अरुचिकर दिखने में बच सकते हैं। फलों को भूरा होने से बचाने के लिए एक भाग शहद और दो भाग पानी का मिश्रण भी उसी तरह काम करता है। नंबर छब्बीस, क्या आपने कभी सोचा है कि यह क्यों काम करता है? नींबू के रस के साइट्रिक एसिड को विटामिन सी और शहद से पेप्टाइड ऑक्सीकरण प्रक्रिया को धीमा कर देता है, जो मलिनीकरण का कारण बनता है। नंबर सत्ताईस, ब्राउन शुगर को सख्त होने से रोकें। वो सबसे अच्छा, सबसे खराब आप कुकीज़ बनाने बनाने जाते हैं, लेकिन पाते हैं कि आपकी ब्राउन शुगर कठोर होकर क्रिस्टी नगेट्स में बदल गई। एक एयरटाइट कंटेनर में चीनी के साथ संतरे का छिलका या सेब का एक टुकड़ा डालकर ब्राउन शुगर को नरम और स्कूप करने योग्य बनाए रखने के लिए मदद कर सकते हैं। नंबर अट्ठाईस, प्लास्टिक रैप आपदाओं से बचें या क्या प्लास्टिक रैप के से काफ़ी परेशानियाँ हो चुकी हैं। बचे हुए को ढक्कन में बचा परेशानी कम करने के लिए रोल को फ्रिज रखें। रैप को ठंडा करने से स्थायी रूप से इसकी चिपचिपाहट कम हो जाती है। नंबर उनतीस, भोजन को ढकने से रचना रचनात्मक बने वे हेयर हैकरी के लिए जाने जाते हैं, लेकिन शावर कैप की उपयोगिता आपके प्यारे बालों को सूखा रखने तक ही सीमित नहीं है। हवा के कणों से भोजन को बासी होने से बचाने के लिए भोजन को साफ टोपी से ढकें, बर्तन में दाईं ओर। नंबर तीस, शावर कैप न केवल पुनः प्रयोज्य है, बल्कि प्लास्टिक रैप या टीन फॉइल को बार बार हटाने और बदलने की तुलना में बहुत आसान है और जब आप उन्हें अपने फ्रिज में देखेंगे तो शायद आप हंस हंस पड़ेंगे। नंबर इकतीस, जांचें कि क्या अंडे अभी भी खाने योग्य हैं। अकेले आपकी नाक हमेशा आपको यह नहीं बताएगी कि अंडे खराब हो गए हैं या नहीं। इसका पता लगाने के लिए कच्चे अंडों को धीरे से ठंडे पानी की कटोरी में रखें। यदि अंडा नीचे तक डूब जाता है तो यह ठीक है, यदि यह तैरता है तो अच्छे दिन देखने को मिलते हैं। नंबर बत्तीस, समय के साथ अंडों के अंदर का तरल छिद्रित खोल के माध्यम से वाष्पित हो जाता है, जिसके अंदर एक गैस बुलबुला रह जाता है या जितना अधिक तैरता है उतना ही पुराना होता है। नंबर बत्तीस, किसी को भी अपने केक या ब्राउन में कुरकुरे टुकड़े पसंद नहीं आते हैं, लेकिन बैटर में गिरे अंडे के छिलके का थोड़ा सा हिस्सा पकड़ना जंगली हंस के पीछा में बदल सकता है, क्योंकि ऐसा लगता है कि यह एक चालाक टैडपोल की तरह आपकी पहुँच से बाहर निकल रहा है। नंबर चौंतीस, एक स्वच्छ विकल्प के लिए अपने पहले से ही फूटे हुए अंडे के साथ आधे हिस्से के साथ टूटे हुए अंडे के छिलकों के टुकड़े निकालें। बहुत अधिक ठंडा बर्बाद किए जा बिना खोल के टुकड़ों को खींचने के लिए खोल में एक चुंबक की तरह काम करता है। नंबर पैंतीस, स्क्वैश के बीज आसानी से निकालें। स्क्वैश को कद्दू जैसी सब्जियों से आइसक्रीम स्कूप से बीज निकालें, क्योंकि स्कूप की धार तेज होती है। यह आपके हाथ या नियमित चम्मच की तुलना में स्क्वैश के अंदर रेशेदार चिपचिपे पदार्थ को बेहतर तरीके से काटता है। नंबर छत्तीस, चर्बी हटाएँ। तरल की सतह पर कुछ बर्फ के टुकड़े रखकर स्टॉक, स्ट्यू और सॉस से अतिरिक्त वसा को चम्मच से हटा दें। बर्फ वसा को जमने से मदद करती है, जिससे इसे चम्मच से निकालना आसान हो जाता है। नंबर सैंतीस, एक अंडे को फोड़कर एक कटोरे में रखें, फिर एक खाली पानी की बोतल को जर्दी के ऊपर पलट दें और बोतल के किनारे को निचोड़ दें। जैसे ही बोतल का मुंह जर्दी के संपर्क में आ जाए, बोतल पर से दबाव हटा दें। नंबर अड़तीस, आसानी से चेरी खोदें।
बियर की खाली बोतल के ऊपर एक एक करके चेरी रखें और गड्ढे बोतल में डालने के लिए चॉपस्टिक का उपयोग करें। Thanks for watching.